नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे रघुवीर सहाय की राजनीतिक चेतना। रघुवीर सहाय की अगर बात करें तो इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस, 9 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था और इनका देहांत 1990 ईस्वी में, या यूँ कह सकते हैं कि 30 दिसंबर 1990 ईस्वी में इनका देहांत का समय है। तो इस समयकाल में हिंदी साहित्य में उन्होंने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। देखिए, रघुवीर सहाय की देखें तो हिंदी के ये अत्यंत महत्वपूर्ण कवि के रूप में जाने जाते हैं। अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक कब संपादित हुआ था? ये 1949 में, उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में संपादित हुआ था। अज्ञेय का जो दूसरा सप्तक है, इसमें एक कवि के रूप में हिंदी समाज के सामने ये आए। इनके विचारों की अगर बात करें तो वैचारिक दृष्टि से ये लोहियावादी दर्शन से प्रभावित है। यही कारण है कि उनके चिंतन में मार्क्सवाद की आलोचना दिखाई देती है। देखिए, जो लोहियावादी है ये गांधीवाद और मार्क्सवाद दोनों के दोनों से अलग धारा है। ये मानते हैं कि जो मार्क्सवाद है ये तो पश्चिमी विचारधारा है और जो गांधीवाद है ये पूर्वी विचारधारा है, लेकिन दोनों में ही समन्वय की बात नहीं है। लेकिन लोहियावादी जो विचारक हैं वो ये मानते हैं कि दोनों का जो वास्तविक तालमेल है, समाज में जो भाईचारे की भावना है, सद्भावना के जो विचार हैं, ऊंच नाच ऊंच नीच जाति पाति से रहित अगर कोई विचारधारा है तो वो लोहियावादी विचारधारा है। यही कारण है कि ये लोहियावादी विचारधारा के समर्थक हैं और मार्क्सवादी विचारधारा के आलोचक दिखाई देते हैं। आइए अब जानते हैं कि ऐसी क्या बातें हैं जो इनके काव्य से हमें पता चलता है कि इनकी राजनीति के बारे में या राजनीति से जुड़े हुए इनके विचार क्या है और कविताओं में उन्होंने राजनीति को कहाँ और क्या स्थान दिया है। तो आइए देखते हैं। इनके राजनीति से जुड़े हुए विचारों को देखने के लिए सबसे पहला हम पॉइंट बना सकते हैं कि भ्रष्ट लोकतांत्रिक व्यवस्था का उद्घाटन किसमें किया है? अपने काव्य में किया है। देखिए, रघुवीर सहाय को अगर देखें तो हिंदी के उन कवियों में है जिन्होंने राजनीति के अपराधीकरण की सटीक पहचान की है, यानी राजनीति में जो अपराध बढ़ रहे थे उनको इन्होंने पहचाना। उनके कुछ कविताएं हिंदी में राजनीतिक कविता का पर्याय मान ली गई, जिसमें से एक है अधिनायक। ये इसी प्रकार की कविता है जिसमें लोकतंत्र में उपस्थित विडंबनाओं को रेखांकित किया गया है। अब लोकतंत्र में जहां हम लोकतंत्र शब्द की बात करते हैं, क्या ये वास्तव में लोकतंत्र है? क्या हमारे देश में, हमारे समाज में या लोकतंत्र में कोई विडंबना नहीं है? उसको अधिनायक कविता के माध्यम से ये अभिव्यक्त करते हैं। क्या कहते हैं? राष्ट्रीय गीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है, फटा सुथना पहने जिसका गुण हर चरना गाता है। कटाक्ष किया है, व्यंग्य किया है कि जब हम राष्ट्रीय गीत गाते हैं तो उसमें भारत का भाग्य विधाता कौन है, लेकिन फिर भी इस गीत को गाने वाला, इस गान को गाने वाला जो व्यक्ति है वो फटे हुए कपड़े पहने हुए हैं। तो भाग्य विधाता की वो बात कर रहे हैं, तो वो भाग्य विधाता कौन है जो इस फटे सुथने से उसे मुक्ति दे, या इस जो विपरीत परिस्थितियों की मार जो सामान्य इंसान झेल रहा है उसको इन सबसे मुक्ति देने वाला विधाता कौन है, कहाँ है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लोकतंत्र में या समाज में जो बुराइयाँ थी, जो लोगों के जीवन में दुरूहता थी, उसको इन्होंने अपनी कविता के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। इसके बाद दूसरा पॉइंट हम बना सकते हैं राजनीतिक अपराधीकरण का चित्रण। देखिए, राजनीति में अपराध एक विशेष स्थान लेते जा रहे थे, क्योंकि गद्दी गद्दी प्राप्त करने के लिए या सत्ता प्राप्त करने के लिए जो सत्तारूढ़ व्यक्ति है वो अपराध के द्वारा ही राजनीति में अपना स्थायी अस्तित्व बनाए रख रहा था। तो यहाँ पर देखिए तो ये मूलतः स्वाधीन चेतना के कवि हैं, इसीलिए उनकी कविता में स्वाधीन व्यक्ति का स्वप्न है। इनका काव्य संग्रह आत्महत्या के विरुद्ध हिंदी साहित्य में विशेष स्थान रखता है। इस शीर्षक से एक लंबी कविता को हिंदी कविता के लिए उपलब्धि की तरह देखा जा सकता है। यानी जो आत्महत्या के विरुद्ध एक लंबी कविता है और ये आ, हिंदी साहित्य में एक उपलब्धि के तौर पर इस कविता को देखा जा सकता है। इस कविता के साथ साथ जो इनकी रामदास कविता है, इसके माध्यम से भी भारत में जो तेजी से अपराधीकरण बढ़ रहे हैं, जिनको कि राजनीतिक संरक्षण मिला हुआ है, उसको प्रभावी ढंग से इन्होंने अभिव्यक्त किया है। ये बीए के सिलेबस में भी ये कविता हम कर चुके हैं, रामदास कविता। इसमें एक साधारण व्यक्ति है रामदास, और उसको बता दिया जाता है कि उसका, उसकी हत्या होगी, लेकिन फिर भी उसका, उसको बचाया नहीं जा सकता और उसकी हत्या हो जाती है। उस हत्या के पीछे जिसका हाथ है वो राजनीतिज्ञ हैं, यानी जो हत्यारे हैं उनको राजनीति का संरक्षण मिला हुआ है, इसीलिए उनको कोई पकड़ नहीं पाता, कोई उनको ढूंढ नहीं पाता या कोई उनको रोक नहीं पाता। इसकी कुछ पंक्तियाँ यहाँ पर मैंने डाला, डाली है। रामदास की ये पंक्तियाँ हैं, जिसकी तय था हत्या होगी, निकल गली से तब हत्यारा आया, उसने नाम पुकारा। हत्यारे को ये पता था रामदास कब आएगा। गली में आकर जब रामदास उसे दिखाई दिया सामने, उसने रामदास का नाम पुकारा। रामदास उसके सामने खड़ा था। हाथ तोलकर चाकू मारा, छूटा लोहू का फव्वारा। और उसने अपने हाथ को सही निशाना साध कर तोल कर उसने चाकू मारा और रामदास के पेट से फव्वारा छूट निकला। कहा नहीं था उसने कि उस हत्यारे ने बताया तो था कि आ, उस रामदास ने बताया तो था कि कोई हत्यारा है जो आखिर उसकी हत्या करना चाहता है, और हत्या हो भी जाती है, लेकिन कोई उसको बचा नहीं पाता, कोई सामाजिक कार्यकर्ता, समाज के लोग उसकी जी, उसकी जीवन को बचा नहीं पाते, बल्कि राजनीति संरक्षण का ये प्रभाव रहा कि सरेआम बाजार में रामदास की हत्या कर दी गई। इसके साथ साथ हम यहाँ पर एक कविता का और जिक्र भी कर सकते हैं। यह इस कविता का अगर नाम देखें तो एक अधेड़ भारतीय आत्मा, ये एक कविता है सहाय जी की, एक अधेड़ भारतीय आत्मा। इस कविता के माध्यम से भी उन्होंने कुछ इसी प्रकार के भाव अभिव्यक्त किए हैं, क्योंकि देखिए जब जब देश आज़ाद हुआ तो आज़ादी के बाद लोग सपने सजो रहे थे, आशावाद में डूबे हुए थे, शायद कुछ नया आएगा, जीवन में बदलाव आएगा, नया भारत होगा, नई समाज, नया समाज होगा और नई राजनीति होगी। लेकिन वास्तव में ये स्वप्न साकार नहीं हो पाया। इसीलिए उन्होंने ये भाव, जो राजनीति से जुड़े हुए भाव हैं, वो अपने काव्य में उन्होंने अभिव्यक्त किए हैं। इस कविता के माध्यम से वो ये कहना चाहते हैं कि 20 बरस बीत गए, लालसा मनुष्य की तिल तिल कर मिट गई। यानी जो दो दशक बीत गए, बीस बरस बीत गए, यानी दो दशक बीत बीत गए, जो मानव की लालसा थी, लालसा क्या थी? इच्छा थी कि एक अच्छा राज्य शासित, एक राज, एक अच्छा राज्य, एक अच्छा शासन लागू होगा आज़ादी के बाद, जिससे कि हम एक खुली हवा में सांस ले पाएँगे, नए समाज का निर्माण कर पाएँगे, नए भारत का निर्माण कर पाएँगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और इस स्थिति का जिम्मेवार किसको मानते हैं? उस समय का जो तंत्र है, जो नेतृत्व है, उसको जिम्मेवार माना गया भारत की इन परिस्थितियों के लिए। तो राजनीति में जो स्वार्थ और अपराधीकरण का भाव आ रहा है, वो भी इनके काव्य में स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। तीसरा हम जो इसका पॉइंट बना सकते हैं वो है वोट की राजनीति पर प्रहार। देखिए, सहाय जी अपने काव्य के माध्यम से देश की सभी गतिविधियां उन पर नज़र डालते हैं और वो मानते हैं कि देश की सभी गतिविधियां किससे प्रभावित है, राजनीति से प्रभावित है, चाहे वो शिक्षा है, चाहे वो स्वास्थ्य है, साहित्य है, समाज या फिर भाषा ही क्यों ना हो, वो सभी राजनीति से अछूते नहीं है। क्षेत्रवाद और जातिवाद जैसे विद्वेषपूर्ण समस्याएं भी राजनीति के कुचक्र का ही परिणाम है। और कभी-कभी तो इन्होंने इस प्रकार के विचार भी व्यक्त किए हैं कि ये मानते हैं कि जो आंचलिक नेता है वो इस राजनीति का भली भांति प्रयोग करना जानते हैं और इसके कारण वो किसको आधार बनाते हैं, जनता को रिझाने के लिए भाषाई पाशा को फेंकते हैं या भाषा को भी आधार बना लेते हैं। भाषावाद की राजनीति भी वोट की राजनीति है, जिससे कि अधिक से अधिक वोट प्राप्त किए जा सके। और कवि का ये मानना है कि आज जो राष्ट्रभाषा की दशा है, जो हिंदी की दशा है, कि वो आज राष्ट्रभाषा का स्थान प्राप्त नहीं कर पाई, तो इसके पीछे भी वो वोट की राजनीति को ही कारण मानते हैं। इसी भाव पर व्यंग्य करते हुए वो क्या कहते हैं कि हमारी हिंदी एक दुहाजू की नई बीबी है, बहुत बोलने वाली, बहुत खाने वाली और बहुत सोने वाली। कविता के माध्यम से ये हिंदी पर कटाक्ष किया है, व्यंग्य किया है। हिंदी की जो वर्तमान दशा और स्थिति है उस पर ये व्यंग्य करते हैं कि वोट की राजनीति के कारण ही हमारी हिंदी आज राष्ट्रभाषा नहीं बन पाई है, केवल राजकाज की भाषा नाम मात्र की बनकर रह गई है। इसको भी ये अपने काव्य के माध्यम से स्पष्ट करते हैं।
इसके बाद जो हम पॉइंट बना सकते हैं, राजनेताओं की स्वार्थी प्रवृत्ति का चित्रण अपने काव्य के माध्यम से किया है। कवि ने समकालीन राजनीतिक विसंगतियों, विद्रूपताओं को आश्रय, आक्रोश के साथ साथ व्यंग्यात्मक रूप में भी अभिव्यक्त किया है। उन्होंने अपने काव्य में नेताओं की मानसिकता एवं राष्ट्र के सही, यानी जो बिल्कुल उचित जैसे हालात वो देख रहे थे, उन सही हालातों का वर्णन किया है। इन हालातों के वर्णन में कहीं पर कल्पना काम नहीं करती, बल्कि वास्तविक दर्शन वो हमें देश के हालातों के करवाते हैं। अधिकांश सत्ताधारी लोग स्वार्थ सिद्धि में लगे हुए हैं। जनता को क्षेत्रवाद, जातिवाद व धर्मवाद आदि में फंसाकर खुद कुर्सी को बचाने में लगे हुए हैं। इस तरह के जो विचार हैं वो सहाय के काव्य में देखे जा सकते हैं और उन्होंने इस व्यवस्था पर तीखा व्यंग्य करते हुए अपने विचार अभिव्यक्त किए हैं। जैसे लोकतंत्रीय मृत्यु जो उनकी कविता है, इस कविता में आज़ादी के बाद की जो पंगु शासन व्यवस्था है, यानी अपंग शासन व्यवस्था पर भी करारा व्यंग्य यहाँ पर किया है। इसमें अगर देखें तो क्या कहते हैं, कविता की कुछ पंक्तियां यहाँ बोलकर बताना चाहूंगी के भीतर एक थुलथुल राजनीतिक देह में जो भी गतिशील है अपनी ओर से जीने के लिए लड़ता है। अपराधी से आते हैं राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विधायक और बख्शे हुए से जाते हैं। तो यहाँ पर बताया है कि कैसे राजनीति के सामने शासन व्यवस्था पंगु है। इसके साथ साथ जो राजनेता जनता के साथ छल कपट करते हैं, झूठे आश्वासन देते हैं, उस पर भी इन्होंने व्यंग्य किया है। जो इनकी कविता है राष्ट्रीय प्रतिज्ञा, यहाँ पर आप ये कविता इसमें शामिल कर सकते हैं। राष्ट्रीय प्रतिज्ञा इनकी कविता है। इसमें ये क्या कहते हैं, हमने बहुत किया है, हम फिर से बहुत करेंगे, हमने बहुत किया है। किया क्या है वो किसी के सामने नहीं, कोई सच्चाई सामने नहीं आती। केवल राष्ट्र के प्रति ये प्रतिज्ञा ले ले ली जाती है जो राजनेता है कि हमने बहुत किया है देश के लिए, हम फिर भी बहुत से बहुत करेंगे देश के लिए और हमने बहुत किया है देश के लिए, लेकिन इसकी वास्तविकता कुछ अलग ही नज़र आती है। तो ये राजनेताओं की जो स्वार्थी प्रवृत्ति है, अपनी कुर्सी बचाने की जो प्रवृत्ति है, उसको यहाँ पर उन्होंने अभिव्यक्त किया है। यहाँ पर राजनेताओं की जो दल बदलू व्यवस्था है उसको भी आप शामिल कर सकते हो कि वर्तमान राजनीति में दल बदलू व्यवस्था बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आज के वर्तमान समय में भी अगर देखें तो आज भी ये चीज़ें बहुत विस्तृत रूप से या बहुत ही तेज गति से ये बढ़ रही है और आज की राजनीति में दल बदलू प्रधान विषय हो गया है। एक दूसरी पार्टी के नेता को किसी भी तरह बरगला कर, समझा कर या उसको लालच देकर अपनी पार्टी में शामिल कर लेना वर्तमान परिस्थितियों में भी एक सामान्य बात हो गई है, सामान्य घटना हो गई है। और जो राजनेता है वो भी अपने स्वार्थ के कारण दल बदलने में कोई संकोच नहीं करते, चाहे बरसों तक वो किसी एक पार्टी के साथ जुड़े रहे हैं, लेकिन वो एक अपने अपने केवल अपनी कुर्सी को बचाने के लिए जनता के साथ अन्याय करते हैं, उनके साथ छल करते हैं और अपनी पार्टी बदल लेते हैं। पंक्तियां हैं यहाँ पर, दल का दल पाप छिपा रखने के लिए एकजुट होगा, जितना बड़ा दल होगा उतना ही खाएगा देश को। तो यहाँ पर दल बदलू राजनीति पर भी कटाक्ष उन्होंने किया है। तो ये राजनेताओं की जो प्रवृत्तियाँ हैं या राजनेताओं की जो आदत बन गई है, जो उनके चरित्र की विशेषता बन गई है, उसको भी यहाँ इन्होंने अपने काव्य में स्थान दिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि राजनेताओं की स्वार्थी प्रवृत्ति का चित्रण या उद्घाटन। के बाद हम पॉइंट बना सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। देखिए, रघुवीर सहाय केवल राष्ट्रीय राजनीति तक ही सीमित नहीं है, बल्कि उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राजनीति पर अपने विचार व्यक्त किए हैं। उन्होंने वसुधैव कुटुंबकम के भाव से प्रेरित होकर इस पर अपने विचार अभिव्यक्त किए हैं या अपने काव्य की रचना की है। इसमें जो कविता है पैदल आदमी, इस कविता में भारत और पाकिस्तान की युद्ध के बाद जो परिस्थितियाँ उत्पन्न हो गई थी उनको चित्रित किया है। जो राजनीतिक परिस्थितियाँ बदलते हुए समय में, यानी भारत और पाकिस्तान के युद्ध के बाद जो राजनीति में नई परिस्थितियाँ सामने आई थी उनको चित्रित यहाँ पर किया है। दूसरी इनकी जो कविता है बड़े देशों के राजनीति, बड़े देशों की राजनीति, इस कविता में राष्ट्रीय गौरव और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का उद्घाटन इन्होंने किया है। पंक्तियाँ यहाँ पर है, राष्ट्रीय गौरव रह गया है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मोहरा बनकर, पड़ोसी को हराने में यह गर्व मिटता है। यदि पड़ोसी और हमारी जनता की दोस्ती बढ़ती है, बड़े देशों की राजनीति करने के लिए अपनी जनता को तनाव में रखना पड़ता है, यानी तनाव बनाए रखना ज़रूरी है। अगर तनाव समाप्त हो जाएगा तो राजनीति समाप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर ये अपने मन के भावों को बड़े ही स्पष्ट तरीके से सत्यवादिता से अभिव्यक्त कर रहे हैं कि किस प्रकार वर्तमान समय की राजनीति भ्रष्ट हो गई है, समाज को खोखला करने में राजनीति कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है। वो ये मानते हैं कि राजनीति क्रांतिकारी नहीं हो सकती, उसके केवल दो ही रूप हैं, एक तो सत्ता पक्ष और दूसरा प्रतिपक्ष। तो ये मानते हैं कि अगर हमने जनता पर होने वाले अत्याचारों पर चुप्पी साध कर रखी या आवाज़ नहीं उठाई तो वो समय दूर नहीं जब एक दिन हम फिर से गुलाम हो जाएँगे। तो इस तरह के विचार उन्होंने अपने काव्य के माध्यम से लोगों तक पहुंचाने के प्रयास किए हैं। अंत में आप इस प्रश्न का निष्कर्ष लिख सकते हैं कि रघुवीर सहाय ने अपने काव्य में राजनीतिक व्यंग्य को प्रमुख आधार बनाया है। राजनीति में अवसरवादिता, गुटबंदी, दलबंदी, नेताओं की व्यभिचारिता और स्वार्थ साधना, राजनीतिक मूल्यों की गिरावट, राजनीति में पूंजी के गठन गठबंधन या राजनीति में अगर हम देखें भ्रष्टाचार आदि पर कवि ने करारा व्यंग्य किया है। वो देश में एक स्वस्थ लोकतांत्रिक व्यवस्था देखना चाहते हैं उनकी कविता नेताओं के चरित्र को बेनकाब करते हुए देश में जन चेतना का बीजारोपण करना चाहती है। तो ये उनकी कविताओं के माध्यम से उनके विचार हैं कि वो किस प्रकार अपनी कविताओं के माध्यम से राजनेताओं के चरित्र को बेनकाब करके एक नई चेतना लाना चाहते हैं, एक नई जन चेतना के बीजारोपण अपने काव्य के माध्यम से सहाय जी करना चाहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।